नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं लिखा हुआ है बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज सागर। सागर ज़िले का जो सरकारी मेडिकल कॉलेज है उसकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है। और जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है, SAGAR MEDICAL COLLEGE में पैरामेडिकल स्टाफ की अलग-अलग पोस्ट के लिए वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई थी। फाइनली अपडेट वेबसाइट पे आ चुका है। जितनी भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे अप्लाई किया, इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी जा रही कि जो भी आवेदन आप लोगों ने यहाँ पे किया, आप लोग यहाँ पे ELIGIBLE पाए गए या फिर आप लोग नॉट ELIGIBLE हैं, तो ये लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई। सभी पोस्ट के लिए ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दी जा रही कि आप लोग यहाँ पे पात्र पाए गए हैं या फिर आप लोग अपात्र पाए गए हैं। तो दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में आप कवर करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें और कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे ना छूटे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें और आगे की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और जो लिस्ट आपको यहाँ पे जो दी जा रही है इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो बिल्कुल आप सभी लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कार्यालय अधिशास्ता बुंदेलखंड चिकित्सा महाविद्यालय सागर। तो SAGAR MEDICAL COLLEGE द्वारा ये लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई। लिखा भी हुआ है पैरामेडिकल के पदों पर पात्र या फिर प्रोविजनल पात्र या फिर अपात्र अभ्यर्थियों की सूची और लिस्ट यहाँ पे जो जारी की गई अभी हाल ही में ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको यहाँ पे दे दी गई। इसमें दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज से पास आउट हैं या फिर ऑटोनॉमस चिकित्सा महाविद्यालयों से आप लोग उत्तीर्ण हैं, पास आउट हैं और पैरामेडिकल की अलग-अलग पोस्ट के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया, जो आवेदन आपसे यहाँ पे आमंत्रित किए गए थे। और शुरुआत में जो उसकी लास्ट डेट थी 23 अगस्त 2021 यहाँ पे निर्धारित की गई थी। फिर दोस्तों एक नोटिस वेबसाइट पर जारी किया गया और नोटिस में बोला गया कि आवेदन को आमंत्रित करने की मीन्स आवेदन जो है लास्ट डेट यहाँ पे बढ़ा दी गई थी और 10 सितंबर 2021 तक ये डेट यहाँ पे बढ़ा दी गई थी। आप लोगों ने अप्लाई कर दिया था। और दोस्तों आप लोगों को ध्यान भी होगा, मैंने आपको वीडियो के फॉर्म में इंफॉर्मेशन दी थी कि ये Vacancy के लिए काफ़ी कम फॉर्म यहाँ पे भरे गए और नोटिस में ये जानकारी आपको दे दी गई थी कि बहुत ही कम आवेदन पहुँचे हैं। तो दोस्तों ये वही रिक्रूटमेंट है और फाइनली आप लोग जो है पात्र और अपात्र या फिर प्रोविजनली पात्र अभ्यर्थियों की सूची में आप लोग अपना नाम देख लें। तो लिस्ट में कैसे आप लोग अपना नाम देखेंगे, जैसे कि देखिए फार्मासिस्ट ग्रेड 2 की पोस्ट के लिए जितने भी कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया जो यहाँ पे पात्र हैं या फिर अपात्र हैं, तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी गई, आपका नाम, आपके पिता का नाम और दोस्तों क्रमांक आपको दे दिया गया है और डेट ऑफ बर्थ की इन्फॉर्मेशन दे दी गई। और देख सकते हैं यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं नॉट ELIGIBLE यहाँ पे पाए गए, फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट यहाँ पे कर दिया गया। क्यों यहाँ पे रिजेक्ट किया गया इसका कारण आप लोगों को ये वाले कॉलम में दिया गया है और आप।
कर सकते हैं। तो दोस्तों फार्मासिस्ट ग्रेड टू की पोस्ट के लिए कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे देखिए ELIGIBLE यहाँ पे नहीं पाया गया। जितना भी आप लोग यहाँ पे इसको नीचे करेंगे सब कैंडिडेट यहाँ पे जो है नॉट ELIGIBLE यहाँ पे पाए गए हैं। तो दोस्तों फार्मासिस्ट जो ग्रेड टू की पोस्ट है 191 कैंडिडेट्स ने यहाँ पे अप्लाई किया और सभी कैंडिडेट जो है नॉट ELIGIBLE यहाँ पे पाए गए हैं। और लिखा भी हुआ है उक्त अभ्यर्थी शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय से उत्तीर्ण नहीं होने के कारण अपात्र पाए गए हैं। तो जितने भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे अप्लाई किया, अगर आप लोग प्राइवेट कॉलेज से पास आउट थे तो यहाँ पे आप लोगों को रिजेक्ट कर दिया गया है, अपात्र आपको कर दिया गया है। इसके बाद अगली पोस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दी जा रही है, देख सकते हैं फिजियोथेरेपिस्ट की पोस्ट निकाली गई थी। तो आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपका कैटेगरी और आपका क्रमांक और दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ दे दिया गया। इसके बाद देखिए नॉट ELIGIBLE और ELIGIBLE, तो कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पे ELIGIBLE पाए गए हैं और कुछ कैंडिडेट्स, काफ़ी कैंडिडेट्स मैं यहाँ पे कहूँगा कि नॉट ELIGIBLE हैं। तो ये जानकारी इसमें आप लोग यहाँ पे चेक कर लें और नॉट ELIGIBLE का कारण आप लोगों को ये वाले कॉलम में मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए फिजियोथेरेपिस्ट की पोस्ट के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है उक्त अभ्यर्थी शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय के स्नातक उपाधि उत्तीर्ण नहीं होने के कारण अपात्र यहाँ पे पाए गए हैं। तो वही सेम कारण है, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे प्राइवेट कॉलेज से पास आउट हैं उनने भी यहाँ पे अप्लाई कर दिया और इसके रिजल्ट में आप लोगों को यहाँ पे अपात्र घोषित कर दिया गया। जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे ELIGIBLE हैं, पात्र पाए गए हैं, आपको निर्देश दिया जाता है कि कार्य दिवस तीन दिनों के अंदर उपस्थित होना है और दस्तावेज का सत्यापन आप लोगों को कराना सुनिश्चित करना है। इसके बाद दोस्तों स्पीच थेरेपिस्ट की पोस्ट है, तो ये सारी जानकारी इसमें मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने अप्लाई किया है तो ELIGIBLE है या फिर नॉट ELIGIBLE है या फिर प्रोविजनल ELIGIBLE है, तो ये जानकारी भी इसमें आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आप लोगों को भी तीन दिनों के अंदर उपस्थिति देनी है, दस्तावेज का सत्यापन आपको कराना है। इसके बाद दोस्तों रिफ्रैक्शनिस्ट की पोस्ट के लिए ELIGIBLE और नॉट ELIGIBLE कैंडिडेट्स के यहाँ पे नाम है। तीन दिनों के भीतर आप लोगों को भी यहाँ पे अपना उपस्थिति देनी है जो कैंडिडेट्स पात्र पाए गए हैं। इसके बाद दोस्तों कुछ ऐसे यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जिनके फॉर्म लास्ट डेट के बाद पाए गए हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है रिमार्क नॉट ELIGIBLE है। क्यों है कि लास्ट डेट के बाद इन कैंडिडेट्स ने यहाँ पे अप्लाई किया और इनके आवेदन समय रहते पहुँच नहीं सके, तो ऐसे कैंडिडेट्स को भी अपात्र यहाँ पे कर दिया गया। इसके बाद TB and chest disease health visitor की पोस्ट है, यहाँ पे भी कैंडिडेट्स के नाम है ELIGIBLE और नॉट ELIGIBLE कैंडिडेट्स, तो आपको यहाँ पे बता दिया गया। और देख सकते हैं TB and chest health visitor की जो पोस्ट है यहाँ पे सभी कैंडिडेट यहाँ पे नॉट ELIGIBLE पाए गए। इसके बाद दोस्तों क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की यहाँ पे जो पोस्ट है यहाँ पे भी सभी कैंडिडेट्स नॉट ELIGIBLE यहाँ पे पाए गए और इसका कारण आप लोगों को बता दिया गया है। महाविद्यालयों से आप लोग उत्तीर्ण नहीं थे, मीन्स प्राइवेट कॉलेज से आप लोग पास आउट थे, इस वजह से आपको अपात्र किया गया।
और यहाँ पे बोला गया है कि अगली सूचना आपको दी जाएगी, इसके लिए महाविद्यालय का नोटिस बोर्ड या फिर ऑफिशियल वेबसाइट पर अवलोकन करते रहें। तो कुछ इन्फॉर्मेशन आगे आपको मिलने वाली है, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे अपात्र पाए गए हैं, कोई नवीन सूचना है, कोई नई जानकारी आपको यहाँ पे दी जाएगी, नोटिस निकाला जाएगा। तो ऑफिशियल वेबसाइट और हमारे यूट्यूब चैनल से आप लोग यहाँ पे जुड़े रहें, आप लोगों को आगे इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो दोस्तों ये तेरह पेज का ये पूरा पीडीएफ फाइल आपको प्रोवाइड कराई गई, तो पूरी जानकारी मैंने आपको यहाँ पे इसमें दे दी। आप लोग अपना अपना नाम इसमें आप पे चेक कर लें कि आप लोग यहाँ पे ELIGIBLE हैं या फिर नॉट ELIGIBLE हैं। और नॉट ELIGIBLE वाले कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेशन आगे यहाँ पे आने वाली है, ऐसा यहाँ पे लिखा तो हुआ है। और जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये अपडेट कैसा लगा लाइक कर दें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करिएगा। अपने चैनल का व्हाट्सएप नंबर मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ, seven four one double five four three six five nine. ये चैनल का हमारा व्हाट्सएप नंबर है। कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, व्हाट्सएप पे आप लोग हमारे मैसेज कर सकते हैं। मैसेज करके आप लोग अपना डाउट क्लियर कर लें और सब्सक्राइब कर लें। जैसे ही अपडेट आएगा मैं आपको जानकारी दे दूंगा। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। आगे की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.